हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? नमस्कार, मैं हूं Dr.vaibhav Tiwari और आज का टॉपिक है oil pulling. बहुत लोग चाहते थे कि इस टॉपिक में मैं वीडियो बनाऊं, तो आज आपके सामने है। तो आज मैं सारी जानकारी देने वाला हूं oil pulling के बारे में। हम जानेंगे कि ये oil pulling होती क्या है, oil pulling से बेनिफिट्स क्या होते हैं, oil pulling कैसे और कब करना चाहिए, oil pulling के लिए कौन से ऑयल बेस्ट होते हैं और लास्ट और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्या dentist इसको रिकमेंड करते हैं। तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी आपको मिलते रहे। साथ ही साथ अगर आप मुझसे गाइडेंस पाना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं कोई भी Dental रिलेटेड प्रॉब्लम से, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ एक वीडियो है जिसको आप देखिए, उसमें मैंने व्हाट्सअप और कॉल कंसल्टेशन की सुविधा दी है, आप उसको फॉलो करिए और मुझसे आप डायरेक्ट कंसल्ट कर सकते हैं बिना किसी देरी के। और किसी भी Dental रिलेटेड प्रॉब्लम के बारे में अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप वीडियो लिस्ट में जाइए, मैंने बहुत सारे टॉपिक को कवर किया है, लाइव क्लिनिकल केसेस भी करके दिखाए हैं और उनके बारे में इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी बनाए, तो आप जाके देखिए, आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी। तो चलिए गाइज़, अब बिना देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ये oil pulling होती क्या है। तो ऑयल को अपने मुंह में रखना और उससे कुल्ला करना, इस चीज़ को कहते हैं oil pulling. ये एक ट्रेडिशनल आयुर्वेदिक टेक्निक है जो हमारे ओरल हाइजीन मेंटेन करने में हमारी मदद करती है। इसके और भी बेनिफिट्स के बारे में हम जान लेते हैं। तो इसका पहला बेनिफिट है कि ये जो भी हमारे मुंह के अंदर हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं, प्लाग होते हैं, उसको ये ख़त्म करती है, जिसमें एक इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया का नाम बता रहा हूँ, स्ट्रेप्टोकॉकस म्यूटेंस, तो उनको ख़त्म करने के काम आती है। दूसरा इसका बेनिफिट है कि जिसके भी मुँह से दुर्गंध की प्रॉब्लम है, मुँह से बदबू की प्रॉब्लम है, तो उसको भी ये कम करती है। तीसरा इसका बेनिफिट है कि जो भी हमारे दांतों में सड़न लगती है तो उसको ये प्रिवेंट करती है, ये कैविटी प्रिवेंशन का काम करती है, दांतों को सड़ने से बचाने का काम करती है। चौथा इसका बेनिफिट है जो भी हमारे मसूड़ों का प्रॉब्लम होता है, जिसके भी मसूड़ों में इन्फ्लामेशन होता है, रेडनेस होती है, लालपन होता है, मसूड़े से खून आने की समस्या होती है, मसूड़ों में सूजन होने की समस्या होती है, कमज़ोर मसूड़े होते हैं, ढीले मसूड़े होते हैं, तो उनको भी ये मदद मजबूत करने में मदद करती है। तो इस तरह के इसके बेनिफिट्स होते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि इसमें कौन से ऑयल होते हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं oil pulling के लिए। तो मैं आपको कुछ ऑयल के नाम बता देता हूँ। जैसा है ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल, ये एक oil pulling के लिए यूज़ किया जाता है। दूसरा ऑयल है सीसम ऑयल, सीसम मतलब तिल का तेल, तिल का तेल होता है, वो भी ये यूज़ किया जाता है। और सबसे बेहतरीन जो ऑयल होता है वो होता है कोकोनट ऑयल, नारियल तेल, तो ये भी एक oil pulling के लिए यूज़ किया जाता है। इन सब में बेस्ट जो है वो नारियल का तेल है, क्योंकि इसका जो टेस्ट होता है, मुंह के अंदर आप डाल रहे हैं तो मेन चीज़ है कि स्वाद भी, जो टेस्ट है वो भी अच्छा होना चाहिए। तो ये सभी ऑयल में जो नारियल का तेल होता है वो बेटर होता है बाकी के तेलों के टेस्ट के हिसाब से। तो ये सब ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं oil pulling के लिए, ठीक है। सो गाइज़, अब हम ये जान लेते हैं कि oil pulling की टेक्निक को कब और कैसे करना है। तो इसका कोई अप्रोप्रिएट टाइम नहीं है, आप दिन भर में कभी भी कर सकते हैं, बस आपको 15 से 20 मिनट का समय निकालना पड़ेगा। शुरुआत में 15 से 20 मिनट आप ऑयल करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कठिन होगा। शुरुआत में आप 2 मिनट 5 मिनट भी कर लें तो बड़ी बात है, पर धीरे धीरे जैसे हैबिट्स डालेंगे तो आप कर सकते हैं। बस आपको सिंपली करना क्या है, ऑयल को अपने मुंह में रखना है और एक जगह बैठ के कुल्ला करते रहना है। जब आप पूरा कुल्ला कर लेते हैं, जब आपकी क्षम क्षमता ख़त्म हो जाती है कि अब मैं नहीं कर पा रहा हूँ, तो आप उसको पूरा थूक लीजिए। थूकने के बाद अच्छे से पानी से मुंह को कुल्ला कर लीजिए और ब्रश भी कर लीजिए, जिससे पूरा मुंह आपका अच्छे से साफ़ हो जाए। इस तरह का आपको प्रोसीजर करना है और ये डेली करना है। जब आप इसको डेली करते हैं, हफ्ता दस दिन आप करेंगे, तब जाके इसके बेनिफिट्स आपको दिखना शुरू होंगे। ठीक है guys. So guys last point में आ जाते हैं, क्या dentist इसको रिकमेंड करते हैं? तो इसका आंसर है नो, नहीं, क्योंकि इसका कोई भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं है कि ये दांतों को सड़ने से बचा लेता है, आपके मुंह की दुर्गंध को ख़त्म कर लेता है, मसूड़े की प्रॉब्लम को ख़त्म कर लेता है। ये आयुर्वेदिक टेक्निक है जो पुराने टाइम से चली आ रही है और बहुत सारे फीडबैक्स जो आपने इंटरनेट में मैंने भी देखा है, तो बहुत लोग को ये इफेक्टिव रहता है, बहुत लोग के लिए इफेक्टिव नहीं रहता है। ठीक है, मैं पर्सनली मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, मैं कभी ये यूज़ नहीं किया हूँ और मैं भी नहीं बोल सकता कि ये आपके लिए इफेक्टिव रहेगा कि नहीं रहेगा। बहुत लोग चाहते थे इस बारे में वीडियो बनाना टॉपिक में, तो मैंने आपको पूरी जानकारी दी, जो भी मैंने स्टडी करा, सर्च किया, उस हिसाब से मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी। अभी आपका फैसला है कि आपको ये यूज़ करना है कि नहीं करना है। अगर आप यूज़ करते हैं और आपको फ़ायदा मिलता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर फीडबैक बताइए, जिससे दूसरों को भी हेल्प मिले कि ये काम करता है कि नहीं करता है। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो में मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में देने की कोशिश करी है। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करके इंकरेज करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी कि सही जानकारी उनको मिल सके। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching, bye bye.